एक सर्व हमारे जो सब्जेक्स थो क्या सर हो सकते हैं और कि कितने सब्चेक्ट ट्रांसपर हो सकते हैं यह कोशन एक नॉर्मल कोशन एक जर्णर कोशन है जो लोग नाइस में बहुत टाइम से जुड़े हैं उनके लिए एक छूटा का कोशन है लेकिन जो अभी जिम को नाइस की जानकारी नहीं है उनके लिए बहुत बड़ा कोशन और पोशन आई ए तो इस कोशन की पूरी हम आज ब्सक्राइश करेंगे और बात करेंगे कि कितने सब्चेक्ट हम एक सब्ड़ और हमारे सब्ड़ेंग चैनल में चोटी से चोटी जानकारी और बड़ी से बड़ी अपडेट नइस की हम आब तक लेकर आते रहते हैं, आपने से कोई भी हो जो पहली बार हमारे इस वीडियो में आया हो, तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, ताकि इस तरीके के जो भी वीडियो आए तो आप तक मिल सकें, और आप रहें N.I.S की सारी authentic news से अपडेट, तो क्या वो transfer हो सकता है या नहीं, तो student, यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको बचाना चाता हूँ, अगर आपको यह ऐसे student हो, जिसने class 10th या 12th में exam दिये हैं, और आप उन में से 3 या 4 subject में pass हो गये हो, और किसी एक subject में fail हो गये हो, और अब आपका साल जो है बरबाद होने के लि क्या करना होता है कि कोई भी दो subject, जी हाँ, ध्यान से सुझिए कि कोई भी दो subject, यानि maximum two subject, आप अपने board से NIS board में transfer करा सकते हैं, जिसको NIS board की language में TOC कहा जाता है, यानि कि transfer of credit, यानि कि अगर आपके English में 66 marks हैं, और आपके max में 54 marks हैं, और इन दोनों में आप pass हो, और बा as it is marks के, सिर्फ याँ पर एक condition रहेंगी, जो भी student अपने marks को किसी other board से NIS board में transfer कराता है, उसके लिए बहुत important conditions हैं, जो की बहुत सारे students को पता भी नहीं है, जो TOC facility ले ले लेता है, लेकिन इस condition के बारे में नहीं पता है, तो मैं उनको बताना चाहता हूँ, अगर आप TOC ले रहे हो, यानि transfer of credit ले रहे हो, तो सबसे वहले तो ध्यान रखें कि आप सिर्फ maximum दो ही subject का transfer ले सकते हो, चाहे आप 4 subject में भी पास क्यों ना हो, आपके maximum दो ही subject transfer होंगे, आप TOC लेते हो, तो बती है कि जो भी आपकी पिछले board की, जो original mark sheet है, mark statement है, जिस भी board से आप transfer करा चाहते हो, वो वाली की original mark sheet आपके NIS board के regional center में submit होती है, जो आपको खुच जाके रहा करानी होती है, और अगर आप TOC लेते हैं, और अपनी original mark sheet submit कर देते हैं, और बाद में exam देते हैं, तो जो आपके TOC वाले subject हैं, वो ट्रस्वर नहीं होते हैं, तब तर नहीं होते हैं, ज और दो subject का TOC लेते हैं, और अधर तीन subject का exam देते हैं, जिन दो subject का आप TOC ले रहे हैं, उसके लिए आपको original mark sheet के पीछे अपना enrollment number लिखे हैं, अपना mobile number लिखे हैं, और उसको original center में submit कर देते हैं, और original center से एक receiving भी ले लिए लिए, फोटो कॉपी में एक फोटो कॉपी करा हैं, और उसको पोटो कॉपी में आप receiving ले लिए कि और इंदर माक्षिट हमने आपको submit कर दी हैं, और वो और इंदर माक्षिट करने के बाद आप बाकी बचे में 3 subject के exam दे सकते हो, वो किसी भी माध्यम से दे सकते हो आप, और वहाँ पर 3 subject जब आप qualify करण होगे, तो वो 3 subject प्लस ये 2 subject transfer होगे, आपको 5 subject हो जाएगे, और आपको NOS Board की तरब से आपका statement जारी जबती जाएगी, माक्षिट स्टेट्मेंट, साथ-साथ में passing certificate आपको दिये दी जाएगा, और साथ-साथ में migration certificate, तो ये 3 certificate आपको मिल सकते हैं, अगर आप QOC का facility लेते हो, तो मेरा आज क जाएगारी के लिए वीडियो बनाना चाते हैं, तो हमसे comment box में mention करिए, मैं जल्दी वीडियो लेकर आओंगा, और इस तरह के वीडियो को पाने के लिए हमारे इस वीडियो को इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ताकि जो है हम नए नए वीडियो लेकर आते